दोस्तों, इस लड़के की चालाकी देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, ये किसान मरने वाला होता है और वह अपने बेटे से कहता है, बेटा मैं मरने वाला हूँ। तो उसका लड़का कहता है कि तुम मर जाओ, तुमने आज तक मेरे लिए कुछ नहीं किया है और तूने बस एक गंदा सा घर बनाया है। उसके बाद किसान कहता है, बेटा मैं इस घर की दीवार के बीच में खजाना छुपाकर रखा हूँ और तुम घर को तोड़कर उस खजाने को निकाल लेना। और यह कहकर किसान मर जाता है और उसके मरने के बाद उसका बेटा बहुत खुश होता है और वो घर तोड़वाने के लिए मिस्त्री के पास जाता है और उसे घर तोड़ने के लिए कहता है। तो मिस्त्री अपने मजदूर को लेकर उसका घर तोड़ने के लिए उसके घर चल देता है और उसके घर पहुंचकर मिस्त्री अपने मजदूरों के साथ उसका घर तोड़ने लगता है और मिस्त्री धीरे धीरे उसका घर तोड़ रहा होता है। तभी उसके घर से एक संदूक निकलता है तो ये लड़का जल्दी से जाकर उस संदूक को उठा लेता है और वो उस मिस्त्री को उसकी मजदूरी दे देता है। और जब वो उस संदूक को खोलता है तो उसमें से एक पर्ची निकलता है और उसमें लिखा होता है कि मैंने तुमसे ये घर इसलिए तुवा दिया है कि जब तुम इसे बनाओगे तब तुम्हें पता चलेगा कि घर बनाने में कितनी कीमत लगती है। उसके बाद वो अपने किए पर पछताने लगता है।